अरे महंगी तो इतनी है कि जिसका कोई जवाब ही नहीं है, इतनी महंगी है।
हाँ, सबसे ज़्यादा पूरे हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा Gujarat में ही बिजली महंगी है। अभी मानो देखो दिल्ली में देखो, उधर देखो, सब यानी बिजली फ्री में है। अभी कोई यहाँ पे क्या है, Gujarat के अंदर कोई सत्ता पलटा हुआ है, जैसे कि केजरीवाल, तो हमको भी मतलब क्या है बिजली का जो बिल भरने का वो हम गरीबों को थोड़ा फ़ायदा हो जाए।
काका, क्या Gujarat में बिजली महंगी है?
अरे Gujarat में अभी यानी यूँ समझो कि सौ गुना बढ़ गई है, समझे कि नहीं मेरी बात? सौ गुना। जब मैं सात रुपये का बिल भरता था आज से पैंतीस साल पहले, सात के आठ दस रुपये बराबर, उसकी जगह आज मेरे को सात हज़ार रुपये भरने का आता है।
बिजली का भाव तो बहुत है यहाँ भी, जैसे कि दिल्ली में राहत मिली है, ऐसे कि Ahmedabad में भी राहत मिले तो हम लोगों को भी मन में शांति हो।
कितनी मुश्किलें पड़ती है मिडिल क्लास को जब बिजली के बिल आते हैं और जब इस तरह से टैक्स अलग अलग चार्जेस वसूल करने में आते हैं।
काफ़ी काफ़ी महंगा, काफ़ी महंगा।
अरे ऐसी तो बहुत सी मुश्किलियाँ हैं भाजपा के राज में, तो अभी मुश्किलियाँ ही मुश्किलियाँ हैं।
दिल्ली पंजाब में बिजली मुफ्त में मिलती है, Gujarat की जनता क्या मानती है, यहाँ मिलनी चाहिए, इतने मिलेगी क्या राहत देनी चाहिए?
राहत तो देनी चाहिए ये लोगों के, ये तो बिजली का भाव है टोरेंट पावर वाले बढ़ाते ही जाते बढ़ाते ही जाते क्या, और महंगाई भी इतनी सब है कि हम लोग रिक्शा वाले खुद है, हम लोग हैरान परेशान है। देखो गैस का भाव भी पहले कुछ चालीस पिस्तालीस रुपये जैसा था, अभी सीधा अस्सी अस्सी के ऊपर पंचासी नब्बे रुपये जैसा हो गया है। तो हमारा तो क्या है कि बहुत तकलीफ़ में है हम लोग।
यहाँ पे भी ऐसा सुधारा हो जाए तो अच्छी बात है, हम गरीबों को भी राहत हो जाए।
प्रजा को कितना फ़ायदा होगा ये योजनाएं जो लागू होगी Gujarat में?
बहुत सारा फ़ायदा होगा, हमको भी इसमें फ़ायदा हो जाएगा।
मिलनी चाहिए ना, ऐसा थोड़ी है जब वहाँ बाहर के स्टेट में मिलती है तो यहाँ मिलना ज़रूरी है ही।
बिल्कुल मिलनी चाहिए, और पहले यहाँ मिलनी चाहिए, बाद में वहाँ मिलनी चाहिए।
आम आदमी पार्टी Gujarat में आई है, तीन सौ यूनिट बिजली देने की बात करी और जो मध्यम वर्ग है उनको ही बोल रही है कि हम आएंगे तो उसमें सुधारा होगा, उनकी परिस्थिति में उनको लाभ देंगे, क्या बोल सकते हैं?
हाँ, ये केजरीवाल सरकार जो यहाँ पे Gujarat में आ जाए तो हम गरीबों का तो बहुत सारा भला हो जाएगा, क्योंकि बिजली के अलावा और भी कुछ खाने पीने की जो चीज़ें हैं, अनाज पानी है, उसमें भी तो कुछ कम रेट हो जाएगा क्या है। लेकिन ये सरकार तो हम थक गए।
જો તમે આ વિડીયો ફેસબુક પર જોઈ રહ્યા છો તો લાઈક અને ફોલો કરો અને યુટ્યુબ પર જોઈ રહ્યા છો તો અમારી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો. સત્તરે ડોટ કોમ, આઝાદી સમાચારોની.